आप जुड़ चुके हैं Dainik Shiv Times से, मैं रश्मि शर्मा, कैमरामैन शुभम भगत के साथ। 26 जनवरी, ये कहेंगे 26 मार्च, माजरत चाहते हैं, वो दिन युगराज के परिवार पर क्या बीती होगी ये तो युगराज के परिवार वाले ही जानते हैं। सबसे पहले शुरू में हमने आपको एक विजुअल बताया, ये है jugraj singh के पिता का, जो पिछले 4 साल से कोमा में है। और युगराज इनका जो करता धरता, यानी जो फैमिली को कमा कर खिलाने वाला, जो कि स्विगी में काम करता है, 26 मार्च के दिन युगराज एक दुकान पर जाता है, डेयरी के, अ, शॉप पर जाता है, वहाँ पे कुछ खाने पीने का सामान लेने, वहीं पे NIA के एक ऑफिसर मिलते हैं। कैप्शन में आपने पढ़ा होगा, Ek mulakaat par gaye bhari, यानी कि युगराज उन ऑफिसर को देखते हैं, उनसे नमस्कार करते हैं, हेलो हाय करते हैं, फिर उसके द्वारा, उनके द्वारा युगराज को NIA में बुलाया जाता है। फिर से हम कहेंगे अपनी जनता को, कैप्शन गौर से पढ़िए, आखिर क्या हुआ था उस दिन NIA में जिसका असर युगराज के परिवार पर पड़ा। यानी कि उस दिन युगराज का परिवार पूरा बौखला उठा जब उन्होंने युगराज के जिस्म पर NIA के द्वारा बर्बरता से मारे हुए जख्म देखे, वो निशान देखे। आज हम उसी व्यक्ति से आपको मुलाकात करवाने जा रहे हैं, क्योंकि हमारा कर्तव्य बनता है जब भी कहीं हमारी जनता को हमारी ज़रूरत पड़ती है और जहाँ पे हमारी जनता के साथ कहीं गलत होता है तो हमारी ड्यूटी बन जाती है उस अपने माध्यम से उनकी आवाज़ को प्रशासन तक लाना, आला अधिकारियों तक लाना कि आखिर त्रुटियां कहाँ हैं, आखिर कमियां कहाँ हैं। सबसे पहले हम युगराज के जख्म दिखाना चाहेंगे, जिसको देखकर उनके परिवार के मन पर, उनके दिल पर क्या बीती होगी। युगराज जी, अ, हम आप, आपकी दास्तान आप ही की जुबानी सुनने आए हैं, पर सबसे पहले
सबसे पहले तो आपके चैनल को मेरे तरफ से बहुत बहुत शु- शुभकामनाएं जो आप यहाँ तक मेरे पास आए, बहुत बहुत ज़्यादा थैंक्स आपका।
जी
और आपको ये बताना चाहता हूँ कि 26 जनवरी से पहले इन्होंने मुझे एक बार उठाया था, तब मैं अपना ऑर्डर लेने गया था, ये ऊपर नहीं है सीधी चौक, तो उधर गया था।
जी। जी।
तो उधर से जब मैं आया तो इन्होंने दो अफसर आए मेरे पास, कहते आपका नाम जुगराज है?
हम्म।
तो मैं हाँ जी सर जुगराज है। कहते चलो। उनमें से एक जने ने मुझे ऐसे पकड़ा, मैं हाथ भी चढ़ाया, मैं क्या बात है पकड़ क्यों रहा है?
हम्म।
तो कहता चलो चलो आगे चलो। मैं चला गया चौक में आगे जहाँ पे वो नाका लगा होता है। सीधी, ये कोई 25-30 दिन पहले, ये 26 तारीख से पहले।
ये कब की बात बता रहे हैं आप? पहले की बात, मैं 26 मार्च से पहले 25 तीस यानी फरवरी की बात, बात बता रहे हैं आप,
हाँ जी, पहले, पहले हाँ जी, पच्चीस छब्बीस तारीख प-, पच्चीस, पच्चीस छब्बीस दिन से पहले।
पहले की बात जी।
हाँ जी। तो इन्होंने सामने इनके अफसर बैठे थे, यही जो चकपाल शेरावत, तो एक इन्होंने जो मुझ-, मुझे लेके गए दो जने, तो उनमें से एक अफसर बहुत अच्छा था, उसने बड़े प्यार से कहा, कहता छोड़ दे छोड़ दे कोई बात नहीं, कहीं नहीं जाते।
हम्म। जी। हम्म, हम्म।
तो आगे गया चौक तो इन्होंने आवाज़ मारी, कहता सर पकड़ लिया है। मैं क्या पकड़ लिया है? मैं फिर मुझे गुस्सा चढ़ गया, मैं मैं कोई चोर हूँ क्या डाकू हूँ जो पकड़ लिया है? कहता नहीं नहीं चलो चलो, वो आ गया इतने चल वो जो चकपाल शराब का अफसर जो, तो कहता चल गाड़ी में बैठ।
हम्म।
मैं गाड़ी में क्यों बैठूँ, मैं कौन हूँ आप?
हम्म।
क्योंकि इन्होंने सिविल वर्दी डाली थी, मुझे पढ़े लिखों को अनपढ़ गवार थोड़ा एजुकेटेड हूँ।
बिल्कुल बिल, बिल्कुल बिल्कुल, क्योंकि आजकल माहौल भी ऐसा ना, किसी पर विश्वास नहीं किया जाता।
हाँ जी, विश्वास नहीं किया जा सकता। आप देखते हो कितनी रिपोर्टें आती हैं टीवी में भी, कहीं भी एनकाउंटर कर देते हैं, मार देते हैं किसी को।
बिल्कुल। बिल्कुल। जी।
तो मैंने उसको, उसको पूछा मैं कैसे चलूँ आपके साथ?
जी।
कहता हम पुलिस वाले हैं। मैं सर आप आईडी कार्ड दिखा दो, मैं चलता हूँ।
हम्म, जी।
तो कहता जुबान मत चढ़ा, नहीं तो उठा के बीच में गाड़ेंगे। मैं सर आईडी कार्ड दिखाओ आप। इतनी देर में मैंने जल्दी से अपने भाई को फ़ोन लगा दिया। इन्होंने सोचा कि किसी और को कर रहा है। मैं भाजी इधर मैनू चुक्का लगे, इन्होंने मेरा फ़ोन पकड़ लिया, मैंने स्पीकर पर डाला हुआ था।
हम्म।
तो मैं ऐसे, मुझे कहते हैं पुलिस वाले हैं, तो इन्होंने ज़बरदस्ती फ़ोन खोने छीनने की कोशिश की चारों जने, चार पाँच जनों ने।
जी।
तो मैंने ऐसे पकड़ के ऐसे साथ में लगा लिया अपने। तो ये कोई पाँच छः मिनट हमारा जोर आजमाइश हुई वहाँ पे। तो इतने देर पब्लिक इकट्ठी होगी वहाँ पे। वो मेन चौक है, सीधी चौक, वहाँ पे पुलिस का नाका भी होता है। तो वो उधर से इन्होंने एक, उनके अफसर ने एक ने पुलिस वाले को पता नहीं बुलाया कि आवाज़ दी उसने, तो वो आया इधर। तो इन्होंने वो दोनों, एक पुलिस उसमें था, ये जो ट्रैफिक पुलिस का, और एक जेकेपी का था।
हम्म।
तो उन्होंने मुझे कहा ये साथ में कहते सर पुलिस वाले ही हैं।
हम्म।
तो मैं कोई बात नहीं, मैं सच्ची पुलिस वाले हैं। मैं फिर मैंने इसको फ़ोन पकड़ा दिया जो चकपाल चला हुआ था।
जी। जी।
तो मैं गाड़ी में बैठ गया। तो फिर गाड़ी में मुझे गालियाँ निकालने लगा, कहता तेरे में जान जाती है तुझे बताता हूँ मैं।
हम्म।
तो फिर आए हम दफ्तर में चले गया मुझे ऊपर। तो मुझे कहने लगा कि ये तूने कॉल की है इस बंदे को, तेरा क्या रिलेशन इसमें? सर मैं ऐसे नंबर से नहीं मुझे मालूम पता चलता, मैं क्या पता कौन सा नंबर है। फिर इसने मेरा मोबाइल दिखा रहा, कहता ये देख। मैं अच्छा सर मैं ये तो कर्मजीत है, कर्मजीत का नंबर है। मैं दो नंबर है इसके मेरे मोबाइल में, मैं इसके साथ मेरा कुत्तों का डीलिंग है, कुत्ते वगैरह खरीदता हूँ। जो मेरे आपने कुत्ता देखा ना बड़ा सा बाहर, हाँ जी, वो कुत्ता उसी से लिया हुआ मैंने।
बिल्कुल, बहुत बड़ा कुत्ता, हाँ। जी जी, अच्छा अच्छा।
वो पहले उसके पास था, फिर मैं ले,
मतलब बाकी आप इसको जानते नहीं, मतलब कुत्तों के आदान प्रदान में जब।
हाँ जी, बस रिलेशन बन गए उसके साथ, बस तीन चार कुत्ते उससे लिए, एक कुत्ता मैंने भी बेचा था, जम्मू से लेके उसको बेचा था।
जी जी। जी जी। हाँ जी।
तो फिर कहता आपको मालूम है गालियाँ निकालना शुरू करते क्या बोले, तो मुझे कहता तेरा किसी और से रिलेशन है तो कोई और काम करता है। मैं नहीं सर स्विगी की डिलीवरी करता हूँ। कहता कुछ और डिलीवरी करता है। मैं नहीं सर हमारा काम है, आपने आपको मैंने पहले ही बताया कि मैं डिलीवरी करते हैं, पिज़्ज़ा वगैरह कुछ भी ऑर्डर करो, हमने पंद्रह मिनट में आपके पास पहुँचाना होता है, तो नहीं तो हमें पलटी पड़ जाती है।
वापस पहुँचा, बिल्कुल। जी।
तो कहता फिर भैया को भी कहता तेरे भाई को फ़ोन करता हूँ। इसने भाई को फ़ोन किया तो इसने मुझे फ़ोटो दिखाई, कहता इसको जानता है?
जी।
मैं नहीं सर, चार पाँच बंदे की फ़ोटो दिखाई इसने।
जी जी।
फिर इसने कर्मजीत की दिखाई, वही मेरे जो मेरा दोस्त है कुत्तों वाला।
जी जी।
मैं हाँ सर ये कर्मजीत है। फिर इसने एक और लड़के की फ़ोटो दिखाई, मैं हाँ सर ये प्रभ है। अंदा ये इसको जानता मैं हाँ सर इसके साथ आया था जब ये यहाँ पे मिलने आए थे इसको नवे शहर में।
ठीक है। जी।
तो कहता फिर तूने इसको रोटी खिलाई, तू इसको वकील करता, तू दलाल है इनका।
हम्म।
मैं सर खाना खिलाना को पाप थोड़ी है, मैं आप आप हमारे घर में आओगे, मेरे भाई ने भी कहा मैं आपको आपको भी खिलाएंगे।
बिल्कुल।
मैं हम सिख हैं, हम तो दूसरों के लंगर लगाते हैं, सारा सारा दिन चलते रहते गुरुद्वारे में, तो आपको ना खिलाएंगे। तो आगे वो फिर गाली निकालना शुरू कर दिया, कहता जबान मत चला बैठ यहाँ पे। कहता तुझे और कोई काले आती हैं? मैं नहीं सर कोई काले नहीं आती। तो फिर मुझे कहता भाई को भी बुला लिया इसने। तो कहता कि तूने अक्टूबर में, अक्टूबर में कहता ना भाई, अक्टूबर में तुम कुंजवानी रात को क्या करने गए थे? देखो झूठ मारा इसने मुझसे। मैंने सोचा कि मेरा काम तो लॉकडाउन मार्च को लग गया था तो हमारा प्रिंटिंग काम बंद हो चुका है।
जी। बिल्कुल।
तो हमने ना तो दिल्ली से कोई माल आया अभी तक हमारा प्रिंटिंग का तो ना कोई पता नहीं आया तो हम लेने क्या गया हूँ फिर मैं दिमाग में आया, मैं भाई ने सर दो पेटियाँ सेब की भेजी थी श्रीनगर से। फिर मैंने इसको कहा, मैं सर रात को नहीं गया, मैं सुबह गया था कोई सात आठ बजे के करीब सेब की दो पेटियाँ लेने।
जी। जी।
तो फिर मैं दो पेटियाँ सेब की उठा ली मैंने तो मैं वो लेने गया था। फिर कहता बैठ जा, फिर भाई से पूछने लगा क्या करते हो? भाई कहता ये ऐसे हम प्रिंटिंग का काम करते हैं।
जी।
तो मुझे कहता कि गुरप्रताप के आपसे क्या रिलेशन? मैं सर मैं नहीं उनको जानता। कहता ये उसका बेटा है जिसकी तूने फ़ोटो पहचानी है। मुझे क्या मालूम है कौन है कौन नहीं।
जी।
मैं ये चार जाने आए थे, मैं तो करमजीत को जानता हूँ, मैं तो उनको किसी को नहीं जानता। घर आए, खाना खाया, चले गए।
जी।
इनको आपने आपने जब इनको जो, जो भेजा था आपको, जो फड़का जा भेजते हैं कागज़ या जो, हाँ जी सम्मत वो जो, तो मैं उसने मुझे दिखाया, मैंने आगे वकील को भेज दिया।
हम्म समन। जी। हम्म।
तो मैं मैंने को पाप थोड़ी कर दिया उसको रोटी खा या वकील करके। तो फिर भाई को बुलाया इसने, तो पूछ पूछ की भाई को, भाई को पता क्या काम करते हो?
जी।
भाई कहता हम मेरा फ्रूट का काम है।
जी। तो उसके बाद आपको छोड़ दिया था।
तो मैं फिर भाई, हाँ जी, फिर हमको छोड़ दिया इन्होंने पाँच साल।
तो 26 मार्च को क्या हुआ था, जिस तरह से बर्बरता से मारा गया? हम सबसे पहले जानेंगे आपसे युगराज जी, आप अपने जख्म बताइए जो मारे हुए आपकी टांगों पर।
पीछे वाला नहीं दिखाऊंगा, अच्छा नहीं लगता, पहले भी दो तीन बार, हाँ जी, थोड़ा ठीक है, हाँ जी।
नहीं, अपनी टांगों पे बताइए, हमें वो दिखाना भी नहीं क्योंकि जनता ने पहले ही देख चुके हैं, पर आज हम बताना चाहेंगे दर्शकों, ये देखिए आप, अगर वाकई ही किसी भी ऐसी एक्टिविटी में इन्वॉल्व थे, पर NIA यानी कि नेशनल इन्वेस्टिगेशन एजेंसी, जो कि प्राइम एजेंसी जिसे माना जाता है, काफ़ी सारे देश विरोधी गतिविधियां करने वाले लोगों पर शिकंजा भी कसा है और जनता का कहीं ना कहीं विश्वास भी है, पर कहीं ना कहीं इस तरह की कोताही बहुत बड़ा सवालिया निशान खड़ा कर देती हैं ऐसी एजेंसीज पर कि क्या किसी इनोसेंट के साथ भी ऐसा हो सकता है, क्या किसी मा-, मासूम के ऊपर भी इस तरह की गाज गिर सकती है जो कि ऐसी किसी इन्वे-, ऐसी गतिविधि में इन्वॉल्व ही नहीं हो। तो हम जानना चाहेंगे युगराज जी, इसीलिए हम आज आपने जी।
उनमें से भी ना जब उन्होंने मुझे बाहर भेजा ना, जब मेरा भाई को बुलाया उन्होंने, तो बाहर मुझे कहता जब मैं खड़ा था ऐसे, तो उनके जो सबसे बड़े थे, इससे बड़े थे मेरी शायद से वो, उनका अलग सा एक बड़ा सा कमरा था, वो बाहर आए तो सारे खड़े हो गए ऐसे, तो मैं पहले ही खड़ा था।
जी।
तो फिर वो जो वापस गए कहते सरदार जी बैठ जाओ, बहुत अच्छे इंसान थे वो, बहुत अच्छे अफसर थे। सिर्फ इसी ने गालियाँ निकाली और किसी ने मुझे गाली निकाली। इसके साथ दो और भी थे जो पहले भी जब पकड़े आए तो वो कहता था छोड़ दे छोड़ दे कोई बात नहीं।
हम्म, गालियाँ क्यों निकाल रहे थे आपको?
मैं बोलता था तो कैसा तू बोल ज़्यादा बोलता है, तो बोलता क्यों, जो मैं पूछूं तूने नहीं बोलना है, जो मैं बोलूँगा तो वो तूने नहीं बोलना, मैं ही बोलूँगा।
जी। ये जख्म जो हम अब, अब बताना चाहेंगे अपने माध्यम से, आपके माध्यम, आपकी ज़ुबानी कि 26 मार्च को एग्जैक्ट क्या हुआ था, कहाँ किस तरह से आपको बुलाया था, किस तरह से आप NIA में गए, वहाँ जाकर आपके साथ क्या वारदात हुई, ये जानना चाहेंगे।
मैं एक दिन पहले ना अपने ऑर्डर लेने गया था, मिनी मिनी मार्केट है जो उत्तरखुटा नगर की ऑटो स्टैंड है ना साथ में, कस्तूरी हलवाई है वहाँ पे नुक्कड़ पे, उससे मेरा ऑर्डर था स्विगी का।
जी।
तो मैं ऑर्डर पिक करने गया था तो ये खड़े थे ऐसे मेरी पीठ करके, मेरे सर पीठ की हुई थी। तो मैंने स्कूटर लगाया उनके सामने, तो मैंने इसको देख लिया, ये चकपाल शरावत को।
हम्म। हम्म। जी।
तो मैंने इसको ऐसे, हाँ मैं सर क्या हाल है, इसने पीठ मुझे मुड़ा तो मैं सर पहचाना सर, कहना हाँ हाँ पहचान लिया।
हम्म।
मैंने हाँ जी, मैंने हाथ मिलाया ऐसे, हाँ जी, दो आदमी और थे उनको भी मैंने एक एक को हाथ मिलाया।
आपने खुद बुलाया, आपने खुद विश की उनको? हाँ जी, ठीक है।
तो मुझे कहता तुझे कॉल आई कोई? मैं सर मैं आपको पहले कहता हूँ मुझे क्या करनी है कॉल, किसी की कॉल नहीं आई मुझे।
हम्म।
नहीं तेरी कोई बात हुई कंवरपाल से? मैं सर वो कौन है?
हम्म।
तो फिर कहता चल तू ऐसे कर साढ़े चार आ जाना।
हम्म।
तो मैं सर साढ़े चार नहीं आ सकता मैं क्योंकि मैंने लॉग इन किया हुआ है। अगर मैं अभी लॉग आउट करूँगा तो हमारी शिफ्ट होती है। अगर मैं शिफ्ट से पहले लॉग आउट करूँगा मेरी पेनल्टी पड़ जाएगी मुझे और मुझे इंसेंटिव नहीं मिलेगा जो मेरा मिलता है साढ़े पाँच सौ चार सौ साढ़े पाँच सौ।
बिल्कुल। जी।
तो कहता चल ठीक है मैं सर कल आ जाऊँगा।
हम्म।
मैंने कहा इसको कल आ जाऊँगा। तो कहता चल ठीक है कल मैं कितने बजे आऊँ? कहता दस साढ़े दस आ जाना।
ठीक है।
मैं घर आया मैंने उसी वक्त पहले फ़ोन किया उसी वक्त जब इस मुझे मिला ना थोड़ी देर बाद मम्मी को फ़ोन किया अपने मम्मा को। मैं मम्मा ऐसे ऐसे वो मुझे दोबारा मिला था कहता कि तुझे लगता कल बुलाना है तो मम्मी कहते कोई बात नहीं आ जा बेटा तू।
हम्म। ठीक है।
तो फिर मैं घर आया तो मम्मी कहते मैं सुबह तैयार है। मम्मी कहते जा कोई बात नहीं। मैं कोई चोर थोड़ी भागूंगा। जब किया नहीं कुछ डरना क्यों किसी से? तो मम्मी कहते जा तो कोई बात नहीं। तो मैं चला गया कुछ दस साढ़े दस पहुँच गया हूँ इन्होंने मेरा हाँ जी छब्बीस की हाँ जी मैंने स्कूटर लगाया बाहर बैग पड़ा था मैं बैग उठा के अंदर चला गया।
ये 26 मार्च की बात है, अब चले गए वहाँ पे।
तो मैं सर बैग बाहर से उठा के ले जाएगा। कहता बैग चेक कर लो। मैं सर चेक कर लो बैग खाली बैग है ਕੀ है। मैं चाहे समान समून पाਉਣਾ ਹੁੰਦਾ ਵਾ पिज्जा पुज्जा जो चिकन चुकन। तो मैंने अंदर रख दिया उसने मेरा मोबाइल ले लिया साइन कर लिए मुझसे करवा के फ़ोन नंबर लिख लिया। तो मैं अंदर चला गया। मुझे कहता ऐसे बैठा तो मुझे कहता बैठ कहता तेरी बात हुई है कंवरपाल से। मैं सर वो कौन है? मैं आपको फिर मैं जानता ही नहीं। कहता प्रभ का भाई है वो गुरु प्रताप का बेटा। मैं सर मैं नहीं उनको जानता मैं सिर्फ करमजीत से बातें करता हूँ। किस नंबर से करमजीत फ़ोन करता है? आपको मैंने पहले भी कहा था क्योंकि करमजीत ने थोड़ा देर पहले फ़ोन किया था मुझे। मैं नारंग नगर में था रात को आया था। इसको जब हम आए थे ना तो इनसे मुझे नंबर दिया था पंकज शेरावत ने अपना।
जी।
कैलाश शेरावत नाम बताया था इसने।
हम्म।
तो मैंने इसको कहता जब मैं अगर उसका फ़ोन आया तो मैं क्या करूँगा? कहता तुम उसको बताना नहीं तो कहना भी मेरे से बात करा देना भी उनसे मैं खुद बात कर लूँगा।
ठीक है।
तो मैंने उसको नंबर नंबर वो ये नहीं बताया कि मुझे उन्होंने मारा है या वो पकड़ा है या पूछ गिछ गई है। तो उसने मुझे फ़ोन किया मैं बाबा चिकन कौर के चिकन कौर के बाहर ही खड़ा था।
हम्म।
तो मैंने उसी वक्त इसको फ़ोन किया किसी और ने उठाया। कहता सर यहाँ नहीं है मैं सर ऐसे ऐसे बात आई वो कहता मैं एक दो दिन तक आना है मैंने। कहता ठीक है। फिर मैंने सुबह भी किया। तो वो इसको मिल के
मतलब आपके मन में कोई ऐसा अंदेशा या चोरी नहीं थी, तो आपने खुले बोल दिया जिस तरह से उन्होंने कहा?
मैंने बोल दिया जैसे फ़ोन आया मैंने बोल दिया उसको।
बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल।
मेरी आदत है मेरे घर वाले भी मुझे गुस्से होते हैं।
जी।
इसी बात में आपको बताता हूँ मेरे घर वाले गुस्से होते हैं भी तू बोला मत कर तू बोलता बहुत है।
जी।
तो मैंने इसको फ़ोन कर दिया तो वो मिलके भी चला गया इसको। कहते वो हाँ कहता था मुझे जब मिला मैं वहाँ मिला था ना त्रिकुटा मार के वो उनके चला गया था करमजीत को।
अच्छा। जी।
तो मैं चला गया अंदर तो इसने मुझे ना ऐसे कहता साले झूठ बोलता है ये देख तूने कॉल की है। इसने ऐसे लैपटॉप घुमाया मेरी तरफ। अनपढ़ गवार थोड़ी है। कहता ये देख कॉल की तूने पता नहीं पाँच को अठारह मई को।
जी।
तो मैंने देखा उसमें इनकमिंग कॉल थी। मैं सर इनकमिंग कॉल है सर मैंने थोड़ी की है। कहता नहीं साले तूने की है ये हमने की है इनकमिंग तूने और कोई कॉल की है।
जी जी।
मैं सर मैंने की नहीं मैं जब को कह रहा कहता बताता है कि नहीं। फिर इसने वो, वो पकड़ ला वो मारने वाला। तो मुझे कहता दीवार की तरफ मुँह कर ले।
हम्म। किससे मारा था आपको?
और पटे जो डड्डे से होते हैं ते दीवार का मुँह कर ले बड़ा मारा इसने मुझे।
अच्छा। हम्म।
तो फिर मार के मुझे कहता बता। फिर मैंने सर इसको मैंने इसको ये भी कहा मैं सर आपका भगवान देख रहा है मैं मेरा वाहिगुरू देख रहा है आप जितना जानते हो कि मैं बेकसूर हूँ मैं आप फिर भी मार रहे हो मुझे।
आपने बोला नहीं कि क्यों मार रहे हैं मेरे साथ, क्यों इस तरह का? जी। हाँ।
फिर इसने और ज़्यादा मारा मुझे।
कहता बातें ज़्यादा करता है मुझे।
क्यों, क्या क्या था आपके साथ इस तरह का, क्या था जो बिना किसी बात के ही अगर आपने कहा भी कॉल डिटेल भी आपने सारा बोल भी दिया, उसके बावजूद भी आप पर इस बर्बरता?
मैंने भी यही कहा, मैं सर मैंने इसको एक ही बात कही, मैं सर देखो आपके पास मेरी सारी कॉलें हैं, ठीक है, अगर मैंने कोई जुर्म किया है, जो मैं अगर मैं गलत बात की करमजीत से, ठीक है, तो मैं आपको मुझे कोई भी सज़ा को भुगतने के तैयार हूँ, ठीक है।
जी। बिल्कुल। हम्म।
तो फिर आगे से बोलने नहीं देता था, मारता था। फिर इसने मुझे लम- लटा दिया, कहता इसको लटाओ, जो बूट- जूते खोल अपने, जूते खोल के इसने पाँव में मारा मुझे, तो मैं उठाया इसने पहली बार तो मुझे इतना।
जी। कितने का कितने सुबह कितने दस बजे से गए तो कितनी देर मारते रहे आपको?
हाँ जी। ये तीन चार घंटे तक मारते रहे मुझे। हाँ जी, तो मारता था फिर पूछता था।
लगातार मारते रहे। अकेले ही थे, कोई और भी था उस कमरे में?
नहीं कोई नहीं, साथ में नहीं कोई था। बाद में मम्मी मेरे एक डेढ़ बजे मम्मी बाहर आके खड़े हो गए थे।
मारते ही सिर्फ यही थे?
हाँ जी, यही वो दो जने और थे, मारते, इन्होंने कमरा बंद कर लिया।
अच्छा।
मारने से पहले।
जी।
तो कहता तो दरवाज़ा बंद कर दे।
जी।
तो फिर इन्होंने मारना शुरू कर दिया मुझे। तो जब इसने मारा फिर मुझे खड़ा किया पहले बार तलियों में मार के, तो मुझे इतना दर्द नहीं हुआ सर में। जब मैं चलने लगा तो फिर मुझे करंट पड़ने लगी दिमाग में।
जी।
मैंने सर कहा, मैं सर थोड़ा सर दर्द हो रहा है। कहता साले मुंह बंद करने तो और मारूंगा। मैं सर दर्द है, झूठ थोड़ी मार रहा हूँ। इसने फिर मुझे लमाड़ा लेटा दिया, तो फिर मारना शुरू किया। फिर मुझे बहुत ज़्यादा चक्कर आया। इसने कहता उठ, मैंने ऐसे चेयर पकड़ी तो मैं गिर गया नीचे। कहता उठता कि नहीं, पीछे ठोड मारा है ऐसे, कहता जल्दी उठ। मैं फिर उठा, फिर इसने चलवाया मुझे ऐसे, कहता चलवाओ इसको। फिर इसने चलवाया मुझे, फिर लम्बा मार के फिर इसने मारा मुझे। फिर मुझे कहता कि चल ऐसे कर, तू बाहर जाके बैठ।
हम्म।
तो मैं सर मुझे उठा नहीं जा रहा, मुझे आपका कमरा घूम रहा है।
हम्म।
कहता साले उठता है कि नहीं?
हम्म।
तो मैं ऐसे उठा, इसको चेयर पकड़े, मैं ऐसे चेयर पे बैठा। जब तो मैंने एक लेसी जब बांधना शुरू किया तो अपने बूट का, तो मैं ना फिर चक्कर आया, तो फिर मैं मैं ज़मीन में हाथ रख दिया नीचे, क्योंकि सर में घूम रहा था मेरा। जब इसने पता पाँव में मारा, ऊपर मुझे दर्द बहुत ज़्यादा हुई, पर इसको
मारते टाइम कुछ कह रहे थे, क्यों मार रहे, मतलब किस तरह?
कहते उन्हें बता तेरा क्या रिलेशन है उसके साथ।
हाँ।
मैं सर आपको मेरी कॉल है, आप उसको पूछ लो करमजीत को कि मेरा करमजीत का क्या रिलेशन है।
बिल्कुल। और साथ में पुलिस के पास भी या अ, ऐसी एजेंसीज के पास इतनी अथॉरिटी होती है कि वो कॉल डिटेल भी निकाल सकते हैं और कोई ऐसी गतिविधि होती है उनके पास बड़े तरीके होते हैं इस चीज़ को।
हाँ जी। हाँ जी। हाँ जी, हाँ जी।
अ, बिल्कुल।
मैंने यही बात की थी उनको, उनको यही बात गुस्सा चढ़ जाता था मुझ पर। पता नहीं पहले दिन की कोई रंजिश निकाली नहीं, जो मैंने के थोड़ा धक्का मुक्की किया, मानता हूँ मैं, क्योंकि मुझे मालूम नहीं था कि ये पुलिस वाले हैं, क्योंकि वर्दी नहीं डाली थी ना आई कार्ड है गले में, तो ऐसे मैं कैसे चला जाता।
हम्म। बिल्कुल।
पता नहीं उस दिन की रंजिश निकाली इसने मेरे साथ।
हम्म। फिर उसके बाद जब मारा बर्बरता से आपको मारा, फिर छोड़ा कैसे आपको?
हाँ जी, फिर मुझे मैंने मैंने बूट डाले तो मैं बाहर आके चला गया। मुझे पता चल गया बहुत ज़्यादा लगी मुझे, क्योंकि मेरे सब जो उनकी लाभी ना घूमती थी, जब मैं बाहर आ रहा था ना ऐसे घूमती नजर आती थी मुझे। मैं आके बैठ गया, तो फिर इसने लगता कोई साढ़े पाँच कोई छः बजे साथ मुझे मैंने सर जो वहाँ पे बैठते हैं जिन्होंने मुझसे लिखा था वो नीचे दरबार में, सर अब मैं क्या करूँ, बैठा हूँ, जाऊँ कि नहीं, अगर वो और मारना है आपने तो पूछ लो क्या करना है।
हम्म।
मैं मेरी तो दिहाड़ी भी टूट गई, मैं पहले भी आपने लेके आया था, मेरी हज़ार आठ सौ दिहाड़ी टूट जाती है, मैं मैं गरीब हूँ तो कहाँ से कमाना है मैंने।
बिल्कुल। आपके घर में अभी हमने दिखाया आपके पिताजी हैं, पिछले चार साल से जो आप कैमरा बताया कि वो वो कोमा में है, मदर है आपकी और
हाँ जी, पाँचवा साल जा रहा है। हाँ जी, हाँ जी। मैं दिया भाई है एक,
तो अकेला कमाने वाले आप ही हो?
हाँ जी, भाई भी कमाते हैं।
जी।
हाँ जी, पर आज अब आपको मालूम है लॉकडाउन है, काम बंद है हमारा, प्रिंटिंग का भी काम है ना।
बिल्कुल। आप स्विगी में ही करते हो काम, पहले भी कहीं और करते जी।
हाँ जी, पहला प्रिंटिंग का काम था, अब बंद है, यात्रा युत्रा इतनी अभी चल नहीं रही।
उसके बाद जब आपको मार के छोड़ा गया, कुछ कह के छोड़ा गया या ऐसे ही छोड़ दिया गया?
नहीं, मुझे, मैं जब इसने मुझे ऊपर बुलाया तो इसने मुझे देखा चलते, ऐसे चला के देखा मुझे, ऐसे देखता कहता, मैं अंदर चला गया। हाँ जी सर, अंदर चल जा फिर। मैं सर आप आपने गलत किया, मैंने इसको वहाँ पे हाथ जोड़ के कहा, मैं सर आपने गलत किया, आपको मालूम है मैं गलत हूँ। फिर कहा मैंने आते वक्त, तो इसने फिर गालियाँ निकाली, कहता देख ले एक और पटा पड़ा है।
जी।
मैं फिर चुप कर गया।
आपको कानून पर विश्वास है?
सर हमें पूरा विश्वास है,
कानून ने तो अपना काम कि कानून के लिए हर मुजरिम एक बराबर है, चाहे वो जुर्म छोटा करे चाहे वो बड़ा करे।
हमने इसीलिए देखो।
कहीं ना कहीं उन्होंने गलत किया, एडमिनिस्ट्रेशन ने देखा, उनके आला अधिकारियों ने किया, तभी उनका सस्पेंशन हुआ, क्योंकि उनको भी कहीं ना कहीं ये इस चीज़ का आगमन हो गया कि गलत किया उन्होंने।
हाँ जी, हाँ जी, बहुत, हाँ जी, उनके बड़ा अफसर, मैंने आपको कहा ना, उनके एक बड़े अफसर थे वहाँ पे, थोड़े हेल्थी से थे, वो बहुत अच्छे थे, क्योंकि इतने बड़े बड़े, ये छोटा अफसर था उससे तो ये मुझे गालियाँ निकालता था, पर उन्होंने मुझे कुछ नहीं बोला। मैं खड़ा था तो उन्होंने देखा भी इसको काफ़ी देर से खड़ा किया हुआ है, तो कहते हैं बैठ जाओ कोई बात नहीं सरदार जी। ये गालियाँ निकालता था सिर्फ अकेला।
जी। अब क्या चाहते हैं आप, किस तरह की मांग करते हैं? सस्पेंशन तो उनका हो चुका है।
सस्पेंशन करके फिर उनको बाल कर देंगे, कल से मेरी रंजिश निकालेगा कोई, क्योंकि मैं तो स्विगी काम करता हूँ।
हाँ।
तो कल हम देखो ना रेस्टोरेंट के बाहर।
आपके साथ, आपके साथ आप कह रहे हैं रंजीत निकल, पर ये भी तो हो सकता है, अ, युगराज जी, कल कोई और गरीब, कल, कल कोई और मासूम उनके चुंगल में फंस जाए।
हाँ जी, यही बात, यही बात, ये भी बात सही है आपकी,
आपने तो आवाज़ उठाई, आपके परिजनों ने तो आवाज़ उठाई, मैं भी कोई आवाज़ उठाने वाला ना हो तो कहीं ना कहीं अं-, गुमनामी के अंधेरे में वो अपनी आवाज़ को दबा कर ही रह जाए।
ये तो आपकी बात बिल्कुल सही है, पर मैं तो एक ही बात कहूँगा भी, जुल्म करना भी नहीं तो सहना भी नहीं।
बिल्कुल।
अगर आपने कुछ किया नहीं, आप बेकसूर हो तो आप डर, निडर रहोगे।
जी।
अगर देखो डरता वही है जिसने कुछ किया होता है।
एक प्राइम एजेंसी है, इस पर हम विश्वास करते हैं, हमारे देश की जनता विश्वास करते हैं, हम भी कहीं ना कहीं हम लोग भी विश्वास करते हैं और वाकई सराहनीय कार्य भी करिए। पर जब इस तरह की बातें सामने आती हैं कि कहीं ना कहीं विश्वास उठ जाता है कि कल को ना जाने कितने मासूम, कितने इनो इनोसेंट लोग इनका शिकार हुए होंगे कि आज आपने आवाज़ उठाई, आज आपके परिजनों ने या मीडिया के माध्यम से इस बात को सामने लाया गया, तो कहीं ना कहीं आपको यूँ ही कहेंगे इंसाफ मिला, यानी कि उनको सस्पेंशन ऑर्डर हो गया।
हाँ जी, हाँ जी, सही है, ये तो बात बिल्कुल सही है आपकी। पता नहीं कितने को मारा होगा। हाँ जी, हाँ जी,
मे भी कोई आवाज़ उठाने वाला ना हो, मे भी कोई इंसान मुजरिम भी ना हो, तो कई लोग इस तरह की जो उनके साथ बर्बरता होती है तो वो उसी रास्ते को अपनाने चले जाते हैं।
हाँ जी, सही, ये बात बिल्कुल सही आपने कही है।
जी।
मैं तो धन्यवाद करता हूँ एसएसपी साहब का, कोहली साहब का और डीजीपी जो हमारे दिलबाग सिंह जी, उन्होंने तुरंत एक्शन लिया और 24 घंटे हमारे मामा जी बता रहे थे, सारे जो हमारे सिख यूथ गए थे, कहते 24 घंटे में उसको सस्पेंड कर दिया उन्होंने।
जी। जी। हम्म। जी। जी।
तो हमारी तो यही मांग है भाई इंसाफ दिलाया जाए, ताकि आगे से कोई किसी गरीब को ऐसे पकड़े ना, ज़्यादा जब उसने किया नहीं कुछ तो आप ऐसे उसको मारो पीटो, ये आपको इंसाफ थोड़ी बताता है।
जी। पर पर आपके ज़ख्म जो अभी हमने बताए हैं, अपनी दर्शक जनता को कहेंगे कि ज़ख्म ही आधे ही बताए हैं, ये इनके ज़ख्म में भी भर भी जाएं, पर इनके माता पिता के ज़ख्म जो उस समय इनकी हालत देखकर उनके दिल पर लगे होंगे, क्या उसकी भरपाई कोई कर पाएगा? क्या वो ऑफिसर जिन्होंने बेबरता से युगराज को मारा, क्या वो ज़ख्म उनके दिल से वो मिटा पाएंगे?
उनका सस्पेंशन तो हो गया, कहीं कहीं ना कहीं आला अधिकारियों का हम धन्यवाद करते हैं कि ऐसे केसेस में संज्ञान ज़रूर लेना चाहिए, तुरंत एक्शन होना चाहिए ताकि जनता का जो विश्वास बना है हमारी फोर्सेस पर, हमारी एजेंसीज पर, वो कायम रहे। और सबसे बड़ी बात हम कहना चाहेंगे कि युगराज जैसे व्यक्ति यानी युवा जो हैं कि अगर वाकई अगर आपको किसी कुर्सी पर बिठाया है तो कम से कम तथ्य जाने की कोशिश तो कीजिए अपनी कुर्सी का।
मैंने उनको ये मैंने उनको यही कहता रहा, मैं सर मेरा कसूर क्या है ये तो बता दो यार।
जी जी जी।
कहता तू दलाल बना उनको, तूने उनको रोटी खिलाई, तूने उनको वकील करके दिया, तू उनको कागज़ वकील को ट्रांसफ़र कर। मैं सर मैंने ना तो वकील से कुछ कमीशन लेनी थी ना करमजीत से, मैं रिलेशन बनाया कुत्तों का डीलिंग करते हैं उससे बिजनेस है, तो उसने कहा तो मैंने कर दिया। तो मैं मुझे थोड़ी मालूम था, कहता ये भी जुर्म होता है, मुझे थोड़ी मालूम कि ये जुर्म है वकील करके देना किसी को।
जी जी जी। माता पिता जब आपकी जो जख्म देखे हमने तो
मम्मी तो उधर ही बेचारे रो रहे थे, कहते क्या हुआ, मैं दर्द बहुत जोर से हो रही है, आप घर चलो।
क्योंकि अभी तो हमने आधे जख्म दिखाए, जो वीडियो हमारे पास पड़ा, क्योंकि उनके पीछे बैक साइड पे भी बुरी तरह से जो हम दिखा भी नहीं शायद पाएंगे और बार बार दिखाना भी अच्छा नहीं लगता है कि युवा हैं, हमारे भाई हैं, तो ऐसा चीज़ें हमें भी अच्छी खुद नहीं लगेंगी। पर कहीं ना कहीं हमारी इस कहानी को सामने लाने का, इसका तथ्यों को सामने लाने का यही तात्पर्य था कि कहीं ना कहीं हमें भी जो ऑफिसर और जिनके ऊपर एक दायित्व है उन पर भी वॉच रखने की बहुत ज़रूरत है। उनको भी ये चीज़ें देखनी चाहिए कि जिस पर, जिन युवाओं पे आप या जिन मजलूमों पर आप हाथ उठा रहे हैं बिना किसी तफ्तीश के, बिना किसी तथ्यों पे, कल को वो कितना बड़ा बवाल सामने खड़ा करके ला सकते हैं, ये शायद अंदेशा उनको भी नहीं है। पर कहीं ना कहीं बार बार यही कहेंगे कि वाकई अगर युगराज किसी ऐसी गतिविधि में उनकी इन्वॉल्वमेंट होती तो युगराज को छोड़ा क्यों गया? अगर छोड़ा गया उसके बाद युगराज के जख्म जो साफ उनकी कहानी बयान कर रहे थे कि NIA के अंदर उनके साथ क्या किया गया, किस तरह का व्यवहार हुआ गया। और वाकई अगर युवराज इनोसेंट नहीं होते तो आज जो ऑफिसर थे NIA के उनको सस्पेंशन क्यों मिलता? ये बहुत बड़ा कहीं ना कहीं खुद में ही एक सवाल या निशान खड़ा करते हैं। और कहीं ना कहीं हमारे आला अधिकारी, हम अपने माध्यम से भी उनका धन्यवाद करते हैं कि वाह वाकई हमारे डीजीपी जम्मू बहुत ही अच्छा कार्य कर रहे हैं।
जी हाँ, वो तो बिल्कुल सही कहा आपने।
और साथ ही साथ जो नए हमारे एसएसपी जम्मू आए हैं चंदन कोहली जी, वो भी काफ़ी अच्छी इच्छा भी लेकर आए हैं और उम्मीद करते हैं कि जनता ने जो विश्वास आप पर जताया है आगे भी इसी तरह के इंटरवीन करके ऐसे केसों को कि तथ्य तक जानकर, उनके ग्राउंड तक जानकर कि आखिर सच्चाई कर उनको सामने लाकर ऐसे लोगों को ज़रूर सज़ा मिलनी चाहिए जो अपनी कुर्सी का और अपने ओहदे का दुरुपयोग करते हैं। जुड़े रहिए ऐसे ही हमारे साथ अगले अपडेट के लिए। जय हिंद, जय भारत।